अगर आप तीखा खाने के शौकीन हैं तो आज का ये वीडियो आपके लिए है। आज के वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ misal pav बनाने का तरीका। जी हाँ, misal pav महाराष्ट्र की एक पारंपरिक डिश है जो कि तीन तरीके से, तीन जोन की बहुत ज़्यादा फेमस है मिसल। एक है पुणेरी मिसल, दूसरा है नासिक की मिसल और तीसरा है kolhapuri misal. तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप कैसे घर बैठे-बैठे puneri misal का मज़ा ले सकते हैं। वैसे तो मिसल बनाने का मसाला अलग से मार्केट में मिलता है, लेकिन आज मैं आपको बताऊंगी कि जो हमारे घर में ही मसाले होते हैं उनको ही यूज़ करके, उनके ही प्रपोर्शन से हम कैसे टेस्टी मिसल मसाला बना सकते हैं और उससे घर में बैठे-बैठे स्वादिष्ट बाजार वाली puneri misal का मज़ा ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। मिसल बनाने के लिए तीन चीज़ें सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है। पहला है पाव, दूसरा है फरसान, ये आप मार्केट से ख़रीद सकते हैं, तीसरा है मसाले। मसालों का टेस्ट सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। आपके मसाले जितने अच्छे होंगे आपकी मिसल उतनी ही स्वादिष्ट बनेगी। मसाला बनाने के लिए यहाँ पे सबसे पहले हम लेंगे एक टीस्पून काली मिर्च, एक टीस्पून पीसा हुआ जीरा, एक टीस्पून pav bhaji मसाला, एक टीस्पून गरम मसाला, दो टीस्पून लाल मिर्च। लाल मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। चार टीस्पून नारियल का बूरा, जिसे कि किसा हुआ नारियल भी बोलते हैं, नमक अपने स्वाद के अनुसार और अदरक लहसुन का पेस्ट। यहाँ पे हम इन सब चीज़ों को एक बोल, बाउल में ले लेंगे और मसालों को अच्छी तरीके से पानी से मिक्स कर लेंगे। ये मैंने सारी चीज़ें एक बाउल में ट्रांसफ़र कर ली है। अब मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा पानी। पानी बिल्कुल थोड़ा सा ही डालना है हमें। अब यहाँ पे इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर लिए। और ध्यान रखिए दोस्तों, मसा-, पानी में मसालों को सेट होने के लिए 10 से 15 मिनट का टाइम देना है हमें, जिससे मसाले अच्छी तरीके से आपस में मिक्स हो जाए। ये हमारा मसाला तैयार है। अब हम इसे 10 से 15 मिनट सेट होने के लिए छोड़ देंगे। मोठ और फुटाने को मैंने भिगो के रखा था 5 से 6 घंटे के लिए। आप चाहें तो इसमें चना या और भी कोई अपनी पसंद की चीज़ें ले सकते हैं। अब हम यहाँ पे इन्हें कुकर में पकाने के लिए ले लेंगे। इसमें हम डालेंगे साथ में थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा नमक। ये यहाँ पे मैंने नमक भी डाल लिया। इसमें पानी ले लेंगे और इन्हें हम अब गैस पर चार सीटी आने तक के चढ़ा देंगे। कुकर में हमारा मोठ बन के बिल्कुल तैयार था, ये हमने ले लिया है। यहाँ पे मैंने लिया है आधे नींबू का रस, सिके हुए सेंगदाने और ये मसाला जो हमने तैयार किया था। इन चीज़ों से हम बनाएंगे मिसल का रस्सा। मिसल का रस्सा बनाने के लिए हम यहाँ, हमने यहाँ पे पैन में लिया है एक बड़े चम्मच तेल। तेल को हमने गरम कर लिया है। तेल आप थोड़ा कम भी ले सकते हैं, लेकिन पुणेरी मिसल में थोड़ा सा तेल ज़्यादा ही होता है, उसका स्वाद वैसे ही अच्छा आता है। अब ये तेल हमारा गरम हो चुका है और इसमें मैं डाल दूँगी मसाला जो कि हमने तैयार किया था। ये मसाला गया तेल में। अब इस मसाले को पाँच मिनट अच्छी तरीके से भुनने देंगे। ये भूनते हुए मसालों की खुशबू से ही आपको पता लग जाएगा कि आपके मिसल का स्वाद कितना बढ़िया होने वाला है। कि ये तेल में मसाले अच्छी तरीके से भुन चुके हैं। अब हम इनमें डाल देंगे फल्ली दाने सिके हुए और ये जो हमने मोठ तैयार करके रखा है ये, इन्हें पाँच मिनट अच्छी तरीके से भुनने देंगे। ये सारी सब्जियां भी अच्छी तरीके से भुन चुकी है। अब ये इस स्टेज में यहाँ पे एक बार नमक चेक कर ले, क्योंकि पहले ही हमने बहुत नमक डाला है, तो अगर नमक कम या कम लगे तो आप यहाँ पे और मिला सकते हैं। मेरी मिसल में नमक एकदम प्रॉपर है तो मैं यहाँ पे नमक और नहीं मिला रही हूँ। अब इस इस स्टेज में हम यहाँ पे डाल देंगे पानी। पानी थोड़ा ज़्यादा ही डालें, क्योंकि जब हम इसमें फरसान डालेंगे तो फरसान भी पानी सोखेगा। इसमें डाल दें नींबू का रस और पानी को अच्छी तरह से उबाल आने के लिए छोड़ दें। ऐसा है बिल्कुल रेडी। अब हम यहाँ पे गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और अब चलते हैं प्लेटिंग की ओर। मिसल में प्लेटिंग बहुत ही इम्पॉर्टेंट होती है, तो मिसल को परोसने के लिए सबसे पहले हम एक बाउल में फरसान लेंगे। उसके बाद उसमें हम डालेंगे हमारा रसा। ये मैंने डाल दिया है रसा। इस पे हम डालेंगे कच्चे प्याज और गार्निशिंग के लिए हरा धनिया। और ये हमारी मिसल बिल्कुल तैयार है, लेकिन misal pav के बिना बिल्कुल अधूरी होती है, तो ये यहाँ पे हम रख देंगे पाव। मिसल वैसे तो puneri misal में कच्चे बिना सेके हुए पाव ही खाए जाते हैं, लेकिन अगर आप चाहें तो आप पाव को सेक के भी ले सकते हैं। तो ये हमारी झटपट मिसल बिल्कुल तैयार है, जिसके लिए आपको पहले से कोई बहुत तैयारी करके नहीं रखनी है। आपका जब खाने का मन हो आप तब बना सकते हैं, वो भी तुरंत और बिल्कुल स्वाद से भरी हुई। और बनाते वक्त मुझे ज़रूर याद कीजिएगा और मुझे बना बताइएगा ज़रूर कि इस रेसिपी से आपकी मिसल कैसी बनी। मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा।